हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत भी बहुत बढ़िया हैं। आज हम करने वाले हैं आपका एन ए एस कक्षा 5 का पेपर जो आपका 12 नवंबर को होने वाला है। आपको कुछ इसी तरह देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। इस पेपर को पूरा देखें, कंप्लीट देखें, और अगर अपनी वीडियो कंप्लीट देख ली तो आपका पेपर बहुत ही बढ़िया जाने वाला है, ठीक है। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। देखिए आपको इधर दिख रहा होगा, हाँ मैं आपको बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप जो आपके अभ्यास टेस्ट पेपर और मॉक टेस्ट है उनका सॉल्यूशन देख सकते हैं। और आपकी जो भाषा भारती और इंग्लिश रीडर की बुक है कक्षा 5 की, उसका सॉल्यूशन भी अपने चैनल पर है, आप उसको भी जरूर विजिट करें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, सबसे पहले आपको दिख रहा होगा इधर आपको मीडियम भरना है। इधर भरने के लिए आपको दिया जाएगा कि आपको किस मीडियम में पेपर देना है, हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम। इधर आपका स्कूल का डाइस कोड यानी यूएसडी डलेगा आपका। इसके बाद इधर आपका आधार नंबर डल जाएगा, ठीक है। इधर आप ग्रामीण हैं या शहरी वो डल जाएगा, ठीक है। इस तरह से सबको फिल करने के बाद इधर आपका नाम डल जाएगा, स्कूल नेम, जिले का नाम और राज्य का नाम डल जाएगा। क्योंकि एन ए एस की परीक्षा पूरे नेशनल लेवल पर होने वाली है तो इसलिए यह सब दिया गया है, ठीक है। आइए बच्चों इनको अब हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इधर कुछ इंस्ट्रक्शन आपको दिए गए हैं, इन इंस्ट्रक्शन को आप ध्यान से पढ़ लें, ध्यानपूर्वक, ठीक है। वीडियो को पॉज करके, रोक करके, और इन जो निर्देश दिए गए हैं इनको भी आपको टोटल इसमें 45 क्वेश्चन मिलेंगे बच्चों, 45 क्वेश्चन, जिसमें 1 से 15 तक के होंगे हिंदी के, 16 से 30 तक के होंगे पर्यावरण के, और 31 से पैं-, 45 तक के होंगे गणित के क्वेश्चन, ठीक है। सबसे पहले आपको देखो हिंदी के 1 से 15 तक के क्वेश्चन मिलेंगे। आपको एक पैराग्राफ दिया गया है, पैराग्राफ को आप आसानी से पढ़ सकते हैं। देखिए मैंने वीडियो को, पैराग्राफ आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इसको वीडियो को पॉज करें और इसको आसानी से पढ़ लें। मैंने पढ़ लिया है, हम इसके क्वेश्चन आंसर पर चलते हैं। तेनजिंग और हिलेरी एवरेस्ट पर चढ़ सके क्योंकि, तो बच्चों इसका सही आंसर है वे बहुत हिम्मत वाले थे, वे बहुत हिम्मत वाले थे इसलिए वे आसानी से माउंट एवरेस्ट पर चढ़ सके। एवरेस्ट की सबसे खास बात क्या है, तो बच्चों एवरेस्ट की सबसे खास बात है कि यह दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है। अगला है तेनजिंग और हिलेरी चट्टान पर चढ़ने में कठिनाई क्यों हो रही थी, तो तेनजिंग और हिलेरी को चट्टान पर चढ़ इसलिए कठिनाई हो रही थी क्योंकि चट्टान बिल्कुल सीधी थी और सीधी चढ़ाई चढ़ने में कठिनाई तो होती है। तेनजिंग और हिलेरी उत्साहित क्यों थे, क्योंकि दोनों ने पर्वत पर चढ़ाई कर ली थी इसलिए दोनों बहुत ही उत्साहित थे। अगला है कहानी के अनुसार आप सॉरी अगला है पांचवा क्वेश्चन कि तेनजिंग और हिलेरी का मन क्या भर गया, आनंद से भर गया था, क्योंकि उन्होंने चढ़ाई कर ली तो उनका मन जो है उत्साह या आनंद से भर गया था, वे बहुत खुश हो गए थे। अब है आपका अगला क्वेश्चन, अगला पैराग्राफ है तेनालीराम के बारे में है। इसको वीडियो को पॉज करके आप आसानी से पढ़ लें, ध्यान रखना, ठीक है। और पढ़ने के बाद जो है हम इसको सॉल्व करते हैं।
छठवां क्वेश्चन है आपका, चोर का पता लगाने के लिए तेनालीराम ने किसे बुलाया? तो बच्चों व्यापारी के सारे नौकरों और मित्रों को जो है बुलाया गया। राजा ने तेनालीराम को चोर का पता लगाने के लिए क्यों कहा? तो बच्चों राजा और ने इसलिए कहा क्योंकि तेनालीराम सबसे बुद्धिमान मंत्री थे उनके दरबार में। अगला क्वेश्चन है, इस विचित्र छड़ी को एक अंगुली के बराबर काट दिया जाए, इस वाक्य में विचित्र का अर्थ क्या है? तो बच्चों विचित्र का अर्थ हो जाएगा आपका अनोखी, ठीक है। अगला है, सुबह चोर अपनी छड़ी के साथ साथ खुशी खुशी राजा के यहाँ पहुंचा, इस वाक्य में कौन सा शब्द किसी कार्य के होने को दर्शाता है? तो कार्य के होने को दर्शाती है क्रिया, यानी पहुंचा, पहुंचना की क्रिया है, ठीक है, जो कार्य के होने को दर्शाती है। अगला है, कहानी के अंत में क्या हुआ? तो बच्चों कहानी के अंत में चोर को पकड़ लिया गया, क्योंकि चोर ने जो है वो कर दी थी बदमाशी, इसलिए उसको पकड़ लिया गया। क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपको क्या है, एक पोस्टर दिया गया है और किसके बारे में है? कविताओं के बारे में यह पोस्टर है। तो ये जो पोस्टर है कविताओं के बारे में है, कविताओं के पोस्टर के बारे में, ठीक है। तो चलो इसको हम चलते हैं क्वेश्चन आंसर सॉल्व करते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है कि इस कविता, इस विज्ञापन में किसके बारे में बताया गया है? तो बच्चों इस कविता में कविताओं के पोस्टर के बारे में बताया गया है, ठीक है। कविताओं के पोस्टर मंगवाने के लिए आप क्या करेंगे? तो हम इसके लिए फ़ोन करेंगे। आप कविताओं के एक पोस्टर को कितने रुपए में खरीद सकते हैं? तो हम जो है उसको पच्चीस रुपए में खरीद सकते हैं। विज्ञापन में कविता पोस्टर के बारे में क्या बताया गया है? तो विज्ञापन में उनके बारे में बताया गया है कि पोस्टर मित्रों को उपहार के रूप में दिए जाने के बारे में बताया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संज्ञा है? तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि आपके उपहार जो है संज्ञा है, क्योंकि किसी वस्तु, व्यक्ति या स्थान के नाम को संज्ञा बोलते हैं। तो उपहार एक वस्तु है, इसलिए यह संज्ञा हो जाएगी। और इस तरह से आपके जो हिंदी के पंद्रह क्वेश्चन हैं वो आपके होते हैं कंप्लीट। अब हम आ जाते हैं पर्यावरण पर। पर्यावरण का पहला क्वेश्चन है कि दिए गए चित्र में आप देख रहे हैं कि आधे खाए हुए सेब में जो है चींटियां लग गई हैं, इससे चींटी की किस विशेषता का पता चलता है? तो बच्चों इससे चींटी की सूंघने की क्षमता तीव्र है, यही विशेषता का पता लगता है। अगला है, निम्न में से कौन सा कार्ड आप 18 वर्ष की उम्र के बाद ही बनवा सकते हैं? तो आपको मतदाता पहचान पत्र, वोटर आईडी कार्ड जो होता है वो आप पहचान पत्र जी 18 साल के बाद ही बनता है, मतलब 18 साल की उम्र हो जाने पर। निम्न में से किसका वजन कम है? तो देखो बच्चों इसका तो है बराबर टेन ग्राम, टेन ग्राम ये है ज़्यादा क्योंकि ये ऐसा हो गया, ठीक है, पलड़ा। इसमें जो है एक्स का वजन कम है, ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा एक्स। निम्न में कौन सी वस्तु को, मतलब वस्तु को दबाया गया और कुछ साल बाद उनको खोद कर निकाला गया, कौन सी वस्तु में सबसे कम परिवर्तन होगा? तो इसमें जो अजैविक है यानी प्लास्टिक का जो कप है इसमें सबसे कम परिवर्तन होगा, क्योंकि प्लास्टिक जो है अपक्षित नहीं हो जाता, नहीं होता है, ठीक है।
अगला है नीचे दी गई आकृतियों में अगले स्थान पर कौन सी आकृति है, उधर फुल मून है, फिर हाफ है, फिर उसका भी हाफ, अब थोड़ा सा हो जाएगा। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर जो घा है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आपके दोस्त को सुबह से लगातार उल्टियाँ और दस्त हो रहे हैं, इस उसकी इस हालत का क्या कारण हो सकता है? तो बच्चों उसकी इस हालत का यह कारण है कि उसने ऐसी दुकान से खाना खाया होगा जो बिना ढका हुआ था। ओके, अगला क्वेश्चन है कि एक उबला हुआ गर्म अंडा अंडे पानी की एक प्याली में रखा गया, पानी और अंडे के तापमानों में क्या परिवर्तन होगा? तो बच्चों अगर गर्म अंडा है तो पानी तो हो जाएगा थोड़ा गर्म और अंडा हो जाएगा थोड़ा ठंडा, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर जो खा है बिल्कुल सही हो जाएगा। पौधों का उनकी बढ़ती हुई लंबाई के अनुसार वर्गीकृत किया जा सकता है। सबसे पहले होती हैं आपकी जड़ी बूटी, फिर होती हैं आपकी झाड़ी और फिर होते हैं आपके पेड़, ठीक है बच्चों। अब आपको बताना है कि इस इससे जुड़ा हुआ निम्न में कौन सा कथन सही है। तो इसमें सही कथन है कि गुलाब एक झाड़ी है, यही जो है आपका सही कथन है। नीचे दिए गए चित्र में देखिए आपको सही कथन बताना है। तो देखो सबसे नीचे वही होगा जिसका वजन ज़्यादा होगा और सबसे ऊपर वही होगा जिसका वजन सबसे कम होगा। तो इस हिसाब से अपना जो ऑप्शन नंबर जो कौन सा सही है, देखो मैं बताऊं, जस्ट मिनट, इस हिसाब से जो अपना सही आंसर होगा बच्चों वो हो जाएगा कि ऑप्शन नंबर जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी पानी जो है तेल से भारी है, क्योंकि देखो पानी नीचे है और तेल ऊपर है, यानी जो नीचे होगा वो भारी होगा। केंचुए को किसान का परम मित्र क्यों कहा जाता है? तो केंचुए को किसान का परम मित्र इसलिए कहा जाता है क्योंकि वह मिट्टी में पोषक तत्वों को बढ़ा देता है। अगला है, नीचे दिए गए चित्र में आपको 2016 में मिट्टी के तेल की खपत बताना है कि मिट्टी के तेल की खपत 2016 में कितनी हुई। तो देखो मिट्टी के तेल की खपत ये है, मिट्टी का तेल है ना, इसका मतलब 20, तो 20 जो है इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी गा। निम्न में से कौन सा कार्य पुलिस का नहीं है? तो बच्चों पुलिस का काम यानी ऋण देना, ऋण देना है बैंकों का काम, ना कि पुलिस का काम। अगला क्वेश्चन है, क्या होगा यदि लड़कियों का खेल खेलने की अनुमति नहीं होगी? तो बच्चों उनके शारीरिक विकास में जो है बाधा उत्पन्न हो जाएगी, ठीक है। अगला है, रेगिस्तान में उगने वाला नागफनी के पौधे की पत्तियां कांटे के आकार की होती हैं। पत्तियों के कांटे के आकार का होना पौधे की किस प्रकार से सहायता करता है? तो बच्चों यह जो है पानी का बाष्पीकरण कम करता है, क्योंकि पानी की तो वैसी कमी है रेगिस्तान में, है ना, और जो पानी है उसको वो जो पानी पेड़ के अंदर है उसको पानी बचा के रखता है, क्योंकि पत्तियां होती हैं अगर तो पानी जल्दी बाष्पित हो जाता है ना, इसलिए पानी को बचा के रखता है। ऑप्शन नंबर जो खा है बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आखिरी क्वेश्चन है पर्यावरण का आपका, कि आपको यह बताना है कि तालिका के अनुसार किस दिनांक को सूर्योदय जल्दी हुआ। तो बच्चों सूर्योदय जल्दी हुआ आपका पाँच पैंतालीस, इधर छः, इधर पाँच पचास, पाँच पचपन, तो जो आपकी दस तारीख है ना इसको आपका सूर्योदय बिल्कुल जल्दी हो गया, ऑप्शन नंबर का।
अब आ जाते हैं अपन मैथ पर, ठीक है। मैथ में क्या है बच्चों, देखो आपके घर में, घर से यदि विद्यालय की दूरी है एक किलोमीटर, ठीक है, यानी एक हज़ार मीटर, एक किलोमीटर मतलब कितना, एक हज़ार मीटर। और अस्पताल की दूरी है आठ सौ उनसठ मीटर और बाजार की दूरी है एक हज़ार दस मीटर। सबको मीटर में कन्वर्ट कर लिया। सबसे ज़्यादा है एक हज़ार दस, तो इसका मतलब बाजार की दूरी सबसे ज़्यादा दूरी है, यही पूछा गया था। अगला है, नीचे घड़ी दी गई है, इस घड़ी में आपको यह बताना है कि एक घंटा पहले क्या समय हुआ होगा। अभी इसमें आप देख सकते हैं कि दस बज के पंद्रह मिनट हो रहे, तो एक घंटे पहले हो जाएंगे नौ बज के पंद्रह मिनट, और नौ बज के पंद्रह मिनट कौन सी घड़ी दर्शाती है, तो आपकी घड़ी ऑप्शन नंबर जो खा है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आपको एक दिख रहा है दो पहिए की, दो पहिए साइकिल के दो पहिए हैं, ठीक है भैया। तो बच्चों इस क्वेश्चन को फिर से देखते हैं। दो पहिया, दो, दो पहिए साइकिल के दो पहिए हैं, ठीक है, और तीन पहिए साइकिल के तीन पहिए हैं, ठीक है। अब तीन पहिया और दो पहिए साइकिल में कुल कितने हैं, तो टोटल है पाँच, तो पाँच पहिए हो गए आपके, ठीक है। अगला क्वेश्चन है टमाटर और आलू, तो देखो भैया आपको बताना है कुल कितना हुआ। तो जो टमाटर है ढाई किलो टमाटर खरीदा आपने और डेढ़ किलो आलू खरीदा। टमाटर का मूल्य है अठारह रुपया प्रति किलोग्राम, तो ढाई किलो कितना आ जाएगा, आ जाएगा दो किलो तो है अठारह दूनी छत्तीस रुपये का आ जाएगा, और आधा किलो है आपका नौ रुपये का आ जाएगा। तो छत्तीस और नौ कितने हो गए आपके, हो गए आपके पैंतालीस रुपये, ठीक है। तो अठारह दूनी छत्तीस, दो ढाई किलो लेना है तो अठारह दूनी छत्तीस, दो किलो छत्तीस के और आधा किलो नौ रुपये के, इस हिसाब से आपके पैंतालीस के जी हो गए, ठीक है। अब तेरह रुपया किलो आलू है, तो आलू लेना है डेढ़ किलो, तो एक किलो हो गया तेरह के और साढ़े छः रुपये के हो गए आधा किलो, तो टोटल तेरह और छः उन्नीस, यानी साढ़े उन्नीस रुपये के हो गए आपके आलू। अब इनको जोड़ दो, ठीक है, तो इनको जोड़ेंगे यदि हम तो नौ पाँच चौदह, चार एक पाँच एक छः, चौंसठ दस, चौंसठ रुपये पचास पैसे, ऑप्शन नंबर जो आपका घा है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, चौंसठ रुपये पचास पैसे। अगला है किसी बगीचे में कुल सौ पेड़ हैं, ठीक है भाई, इनमें से एक बटे पाँच यानी एक बचे पाँच आम के हैं, तो आप आपको बताना है दूसरे पेड़ कितने हैं। तो एक बटे पाँच निकाल लो सौ का, तो पाँच से काटेंगे इसको बीस बार में, तो बीस जो है आपका सही आंसर आ जाएगा। अब बीस तो है आम के, तो सौ में से बाकी बचे अस्सी, तो वे हो गए दूसरे पेड़, ठीक है, अस्सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है देखो दो कप बराबर हो गया आपका एक गिलास, ठीक है, और तीन गिलास बराबर हो गया आपका एक जग, ठीक है। अच्छा एक कप बराबर है दो सौ मिलीलीटर के, तो 200 मिलीलीटर 200 मिलीलीटर तो हो गया आपका टोटल 400। जी एक गिलास में कितना बनता है, 400 मिलीलीटर, ठीक है। अब 400 400 400 हो गया टोटल 1200, तो एक जग में बनेगा आपका कितना, बारह सौ मिलीलीटर यानी एक लीटर और दो लीटर के बीच में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए में ध्यान से देखें, कितने एक बटे आठ एक बटे दो में बनेंगे? तो एक बटे दो ये है, ये भी एक बटे दो है, ठीक है। एक बटे दो में देखो एक बटे आठ कितने हैं, एक दो तीन चार, यानी एक बटे दो में चार हैं एक बटे आठ। तो ऐसे ही एक बटे दो में कितने एक बटे आठ बनेंगे, तो चार बनेंगे। दिख रही है ना अपना ऑप्शन नंबर जो गा है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि मेरे खेले जाने का समय यानी छः बजे खेलता है वो, घड़ी में दिख रहा है, और खेल कर वापस आने का समय सात बज के पंद्रह मिनट हो गया है। टोटल उसने कितना खेला, छः बजे गया था और सात बज के पंद्रह मिनट पर वापस आया, इसका मतलब उसने एक घंटा पंद्रह मिनट खेलने के लिए दिया। ऑप्शन नंबर जो खा है बिल्कुल सही हो जाएगा। नीचे दिए गए छायांकित भाग में देख सकते हैं इसमें कितने ब्लॉक हैं, एक दो तीन चार, और इसमें एक दो तीन चार पाँच, पाँच ब्लॉक हैं। तो आप जिसका ब्लॉक ज़्यादा होगा उसमें ज़्यादा क्षेत्रफल होगा। निम्न में से कौन सा विवरण सही है, तो मैं आपको बताऊं कि चित्र एक का क्षेत्रफल चित्र दो के क्षेत्रफल से कम है, क्योंकि चित्र एक में है पाँच और चित्र दो में है छः, तो दो का ज़्यादा है इसलिए एक का कम है, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो खा है बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीसवा क्या है, देखो क्वेश्चन नंबर चालीसवा आपको दिया गया कि नौ के बाद अगली वर्ग संख्या क्या है। तो देखो बच्चों, एक एकम एक, ठीक है, दो दूनी चार, तीन तिरका नौ, इधर आ जाएगा चार चौको सोलह, ठीक है। देखो एक है यानी एक का वर्ग है, एक को दो बार गुणा किया गया, दो को दो बार गुणा किया गया, तीन को तीन बार सॉरी दो बार गुणा किया गया, इधर हो जाएगा चार को दो बार गुणा करेंगे तो चार चौका सोलह जो है आपका इधर आ जाएगा। अब इधर तो है नहीं है, कहीं पर क्वेश्चन में आपको मिस्टेक हो गई है इधर, तो जहाँ पे भी सोलह बिंदु हो वही जो है आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला है क्वेश्चन नंबर इकतालीस में आपको दिया गया है चित्रलेखा में देखिए, ठीक है भाई। देख खेल वन में कितनी छः हैं फुटबॉल, खेल टू में चार हैं, लेकिन एक फुटबॉल जो है ना पांच प्राप्तांक दर्शाती है, एक फुटबॉल पांच के बराबर है। खेल दो में कितने अंक बनाए, तो बच्चों खेल दो में चार फुटबॉलें हैं, टोटल एक फुटबॉल पांच बनाती है, तो चार पंचे टोटल बीस अंक जो है उनको मिले, बीस जो है आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ। अगला क्वेश्चन है बयालीसवां, आपको छायांकित भाग में कौन सी दशमलव भिन्न प्राप्त होती है। तो देखो बच्चों टोटल दस ब्लॉक हैं, दस में से तीन जो हैं भरे हुए हैं, तो आपके तीन बटे दस हो जाएंगे। अगर आप इसको भाग देंगे तो जीरो पॉइंट थ्री जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। आंसर नंबर जो का है वो बिल्कुल सही है। अगला है यह शब्दकोश है। शब्दकोश में आप देख सकते हैं, इसमें आपको बताना है कि दो किनारों पर कौन सा कोण बनता है। तो बच्चों समकोण जो है हमेशा सीधी सीधा बनता है, परपेंडिकुलर मतलब किताबों के किनारों पर समकोण बनता है। तो इधर समकोण हो जाएगा, जो 90 डिग्री का एंगल बनता है ना, देखो इधर बनना ऐसा ऐसा, ठीक है, जो कोने बन रहे हैं सीधे, तो 90 यानी समकोण जो है बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर का।
अगला है कि एक समारोह में तीन लीटर जूस की आवश्यकता है, दुकानदार के पास ढाई सौ मिलीलीटर वाले पात्र है, अब कितने पात्र ले जाने पड़ेंगे, क्योंकि तीन सौ मिलीलीटर को हम मिल, लीटर को मिलीलीटर में बदलें तो तीन हज़ार मिलीलीटर होते हैं और ढाई सौ वाला एक पात्र होता है, तो कितने पात्र टोटल लग जाएंगे। भाग दे लें, जीरो से जीरो कट गया, पच्चीस से कट जाएगा कितने बार में, पच्चीस छक्के नहीं बारह बार में तीन सौ आ जाएगा, तो बारह पात्र जो है ले जाने पड़ेंगे, तब हो जाएगा तीन हज़ार मिलीलीटर। पैंतालीसवां question last but not least, total आपको दुकान से आपने ये सामान खरीदा है, इनको हम जोड़ लेते हैं, तो आठ तीन ग्यारह टोटल हो जाएगा आपका, आठ तीन ग्यारह बारह तेरह, तेरह की तीन हासिल लगाई एक, पाँच चार नौ एक दस का शून्य, दो चार एक पाँच एक छः, छः सौ तीन रुपये हो जाएंगे। और एक हज़ार रुपये का आपने नोट दिया, देखो जी लिखा है एक हज़ार का, कितने रुपये वापस होंगे, तीन सौ संतानवे रुपये जो है आपको वापस मिलेंगे बच्चों। तो ऑप्शन नंबर जो घा है बिल्कुल सही हो जाएगा। I hope कि आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। Take care.